हेलो बच्चो हमारा प्रस्ण है अगर P V बराबर C है तथा P gas का दबाव V gas का ऐतन और C का चर्रास है तो P तथा V के बीच कौन सा ग्राब सकते है इसके आंसर कुछ इस प्रकार ABCD जो की ग्राब के फार्म में प्रदर्शित है ज़िए हम इसे हल करते हैं प्रस्ण में दिया ग अचर्रासी है तो P जो है हमारा 1 by V पर निर्भर करेगा बच्चो अब इसको हमें question समझते हैं तो यह हमने क्या समझा रहा है कि अगर V की value बढ़ाएंगे तो P की value कम होगी अगर V की value कम करेंगे तो P की value बढ़ेगी तो इसको अगर हम ग्राब के फार्म में समझें है तो बच्चो इसका ग्राफ को सब कुछ चलो हम value कुछ रवी प्रेजन करते हैं एक दो तीन चैर अग्राइब बच्चो वी की value suppose that हम एक लेते हैं तो कि P की value एक होगी अगर हम दो लेते हैं तो पी की value और कम हो जाएगी तो यह value suppose that है आएगी उसके बाद वी की value अगर हम पांच लेंगे तो ऐसे साथ ही जब वी की value हम कम लेने लगेंगे suppose एक से कम लिए तो हमारा जैसे वी की value 0.9 लिए तो यह value कुछ यहां पर आएगा यह आपका बढ़क वन बाइन एक से बढ़ा होगा तो यह कुछ पॉइंट यहां पर आजाएगा साथ ही जैसे वी की value हम फिर से लेंगे 0.8 ले लिए बच्चो तो यह value कुछ 0.8 एक से और थोड़ा सा उपर होगा तो यह हां होगा तो अगर हम इसको graph के फाम में देखेंगे तो यह value कुछ ऐसे बढ़ती जाएगी वी कमान जैसे जैसे कम लेंगे पी की value यह बढ़ती चली जाएगी तो अगर हम graph के फाम में इसको प्रदर्सित करेंगे तो हमारा जो graph है कुछ इस प्रकार से बनेगा बच्चो जो कि हमारा डी answer को प्रदर्सित करता है अता हमारा जो डी इस प्रस्ण का answer है वो डी होगा आ